So hey guys welcome back to my YouTube videos it's me Amit and I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Honda SP 125 के Service Cost के बारे में, जिसमें कि दोस्तों हम बात करेंगे इसकी फ्री सर्विसेज से रिलेटेड, कितनी फ्री सर्विसेज होती, कितने इंटरवल पे होती है और इनका कॉस्ट क्या आ जाता है। दोस्तों इसी के साथ हम बात करेंगे उसकी Paid services के इंटरवल और उसके कॉस्ट के बारे में। दोस्तों इसी के साथ में हम बात करेंगे उसकी after market parts की क्या Availability होती है, टेक्नीशियंस की क्या Availability होती है, कितना रिलायबल होता है इस गाड़ी को बाहर सर्विस कराना आफ्टर फ्री सर्विसेज, उसके बारे में भी बात करेंगे। और साथ में दोस्तों हम बात करेंगे उसके लास्ट पॉइंट और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर कि आखिर में आपको रुपीस पर किलोमीटर के हिसाब से आपको Maintenance Cost कितना आ जाता है इस गाड़ी को मेंटेन करने के लिए, ताकि दोस्तों अगर आप इस गाड़ी को परचेस करने का प्लान कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं तो ये गाड़ी कितना ज़्यादा खर्चा मांग सकती है और ये चीज़ समझना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो video को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और बेल नोटिफिकेशन भी दबा दीजिएगा उसी के साथ, ताकि आप नोटिफाइड रहें। तो दोस्तों इसी के साथ आ जाते हैं हमारे सबसे पहले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका इंजन रिलेटेड। तो दोस्तों इस गाड़ी के अंदर जो engine Oil कैपेसिटी आती है वो 800 ml की आती है। होंडा यूज़ करता है होंडा लूप का टेन डब्ल्यू थर्टी ग्रेड का सेमी सिंथेटिक Oil, जिसकी कॉस्टिंग आ जाएगी दोस्तों आपको थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव रुपीज़ की। दोस्तों इसी के साथ आते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि इसका सेकंड पॉइंट है Oil Filter. तो दोस्तों जब भी हम Oil चेंज करेंगे इस गाड़ी के अंदर तो Oil Filter भी चेंज करना पड़ेगा। इस गाड़ी का जो Oil Filter का प्राइस आ जाएगा दोस्तों वो एटी थ्री रुपीज़ का आ जाएगा। दोस्तों इसी के साथ आ जाते हैं हमारे अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका Chain Maintenance, चेन की क्लीनिंग एंड ऑयलिंग। तो दोस्तों हर 4000 5000 किलोमीटर्स के टाइम पे आपको चेन की क्लीनिंग एंड ऑयलिंग करवानी रहेगी। अगर आप ये ऑथराइज सर्विस सेंटर से करवाते हैं तो आपको वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का चार्ज पे करना रहता है, जिसकी वजह से आपको पावर डिलीवरी, पावर ट्रेन बहुत अच्छा मिलेगा, साथ में आपकी चेन की लाइफ भी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। दोस्तों इसी के साथ आते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका फ्री सर्विसेज। तो दोस्तों टोटल हमको तीन फ्री सर्विसेज मिलती हैं इसके अंदर। जो पहली सर्विस आएगी वो आपको आएगी 750 किलोमीटर्स टू 1000 किलोमीटर्स और 15 टू 30 डेज में। तो जो सेकंड फ्री सर्विस आ जाएगी दोस्तों वो आएगी आपको 5500 किलोमीटर्स टू 6000 किलोमीटर्स और 165 टू 180 डेज, यानी कि 6 मंथ्स में। तो दोस्तों जो third free service है वो आ जाएगी आपको 11,500 किलोमीटर्स टू 12,000 किलोमीटर्स और 350 टू 365 डेज में। अब दोस्तों जो पहली सर्विस है उसके अंदर जो आपको चार्ज देना पड़ता है वो आएगा आपको 596 रुपीज़ का, जिसके अंदर आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज होगा, हेड ओरिंग चेंज होगी, साथ में चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग हो जाएगी। दोस्तों जो सेकंड फ्री सर्विस है उसके अंदर आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज होगा, Fuel Filter भी चेंज होगा, रियर ब्रेक शूज़ भी चेंज हो जाएंगे, साथ में चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग हो जाएगी, जिसका कॉस्ट आ जाएगा दोस्तों आपको 1138 रुपीज़ का।
दोस्तों जो third free service है उसके अंदर आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज हो जाएगा, Spark plug चेंज हो जाएगा, Air Filter भी चेंज हो जाएगा, साथ में चेन की क्लीनिंग एंड Lubing हो जाएगी। एट हंड्रेड एंड फाइव रुपीज़ का आपको Maintenance Cost आएगा दोस्तों third free service का। तो दोस्तों जो टोटल फ्री सर्विसेज के Maintenance Cost है वो आपको आ जाएगा twenty five hundred and thirty nine rupees का फ्री सर्विसेज में। अब इसी के साथ आते हैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर जो कि रहेगा इसका Paid service. तो दोस्तों जो इसका इंटरवल रहेगा वो सिक्स थाउजेंड किलोमीटर्स या सिक्स मंथ्स में हर Paid service का इंटरवल रहेगा, जिसके अंदर आपको Paid service करवानी रहेगी। चाहे तो आप सर्विस सेंटर पे भी करा सकते हैं, चाहे आप तो आप बाहर भी मार्केट में भी करा सकते हैं, क्योंकि होंडाज के इंजन को बाहर में मैकेनिक्स ईजीली समझ लेते हैं और ईजीली कर भी देते हैं, और पार्ट्स की अवेलेबिलिटी आफ्टर मार्केट भी काफ़ी हो जाती है। तो इसी के साथ में आते हैं अगले पॉइंट के ऊपर जो कि इसका after market parts की अवेलेबिलिटी है। तो दोस्तों इजीली अवेलेबल होता है जैसे कि मैंने कहा, और साथ में आपको फाइव टू टेन परसेंट का ईजी डिस्काउंट भी मिल जाता है इसी के साथ। तो ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाता है आपके लिए। दोस्तों इसी के साथ आते हैं हमारे अगले पॉइंट के ऊपर जो कि रहेगा इसके पार्ट्स का प्राइजेस क्या होता है जो रेगुलरली रनिंग है। तो उसके अंदर आपका सबसे पहले आ जाएगा Air Filter, वन फोर्टी सेवन का Air Filter आएगा, Oil थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव का होंडा लूप का आ जाएगा आपको, Oil Filter आपको एटी थ्री रुपीज़ का आएगा दोस्तों, थ्री हंड्रेड रुपीज़ का इसका Fuel Filter है वो आ जाएगा। साथ में आपका जो Chain Sprocket है दोस्तों वो आएगा नाइन हंड्रेड रुपीज़ का Chain Sprocket, सिक्सटी फाइव रुपीज़ का आपका ड्रम रबर आ जाएगा और टू हंड्रेड रुपीज़ उसको रिप्लेसमेंट चार्जेस में देना पड़ेगा। तो ये टोटल आपका चेन का हो जाएगा खर्चा। साथ में Spark plug आपका वन हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ का है और ब्रेक शू फ्रंट आएगा three two hundred and ninety rupees का और रेयर भी टू हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का सेम ब्रेक शूज़ यूज़ होती है। तो दोस्तों इसी के साथ आ जाते हैं हमारे लास्ट और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर जो कि रहेगा इसका रुपीस पर किलोमीटर के हिसाब से आपको Maintenance Cost कितना आ जाता है। तो दोस्तों इस गाड़ी का जो Maintenance Cost आएगा वो twenty one point one five पैसा पर किलोमीटर का आता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। होंडा के सर्विस नेटवर्क और रिलायबिलिटी को देखते हुए काफ़ी अच्छा Maintenance Cost है जो कि होंडा प्रोवाइड करता है हमको। तो दोस्तों I hope ये video आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और बेल नोटिफिकेशन भी दबा दीजिएगा उसी के साथ, ताकि आप नोटिफाइड रहें हर इस टाइप के वीडियोस के लिए। साथ में इसी के कंपटीशन की और अदर गाड़ियों के वीडियोस भी जानने हो तो इसी चैनल के ऊपर आपको काफ़ी सारी गाड़ियों के वीडियोस मिल जाएंगे सर्विस रिलेटेड, ताकि आप डिसाइड कर सकें कि कौन सी गाड़ी लेनी है या नहीं लेनी है। So thank you so much for watching this video. Bye bye, take care and ciao.